Hello friends, welcome to our new video of future retail. तो फ्रेंड्स, Future Retail से रिलेटेड बैक टू बैक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट जो है मार्केट में आ रहे हैं। इस वीडियो में तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हम डिस्कस करेंगे जो कि बहुत ज़्यादा जानना ज़रूरी है और इससे बहुत ज़्यादा पिक्चर क्लियर हो जाती है फ्रेंड्स कि Future Retail के साथ क्या होने वाला है और इनके बाकी शेयर्स के साथ क्या होने वाला है। तो उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट फ्रेंड्स आप लोगों के लिए, अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको time to time Future Retail से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट अपडेट जो है मिलते रहेंगे हमारे चैनल के थ्रू। और बेल आइकॉन दबाना ना भूलिएगा ताकि उससे आपको ऑन टाइम नोटिफिकेशन मिल जाएगा जब भी हम लेटेस्ट अपडेट पोस्ट करेंगे। सो प्लीज़ फ्रेंड्स, एक सेकंड की हेल्प लगेगी सिर्फ सब्सक्राइब बटन हिट करने में और बेल आइकॉन दबाने में, इतनी सी हेल्प तो आप कर ही सकते हो, आपका उसमें कुछ नहीं जाएगा, लेकिन मुझे इससे बहुत बड़ी हेल्प होगी। सो प्लीज़ do it. जल्दी से स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहला जो अपडेट है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देखिए, Future Group's bankers to raise provision over next quarter, lenders total exposure peged at 27,000 crore. यानी फ्यूचर ग्रुप का जो पूरा स्टोर्स और ब्रांड्स है, उनके अलग-अलग एंटिटीज है, उनके ऊपर ऑलमोस्ट 27,000 करोड़ का डेट है फ्रेंड्स। और उसके तहत जो है अभी इसका इंसॉल्वेंसी प्रोसेस करने का जो है स्टार्ट कर सकते हैं लेंडर्स ग्रुप। और इसको बैंक ऑफ इंडिया जो है वो ऑलरेडी रेफर कर चुका है एनसीएलटी को। अभी बाकी भी बैंक जो है स्लोली एंड ग्रेजुअली चालू कर देंगे। और यहाँ पे इतना तो पता चल चुका है हमें कि इंसॉल्वेंसी प्रोसेस जो है स्टार्ट होगी, मतलब ये कंपनी दिवालिया घोषित होने वाली है एनसीएलटी की तरफ से, और उसके बाद जो है प्रेस, उसकी प्रोसीडिंग चालू होगी, मतलब मार्केट में इसको ओपन मार्केट में बेचा जाएगा। लेकिन क्या एनसीएलटी इसको अप्रूव देता है, क्या फ्यूचर ग्रुप कोई और प्लान लाता है, उसके ऊपर अभी भी कंफर्मेशन आना बाकी है। ऐसा भी हो सकता है कि फ्यूचर ग्रुप कुछ और प्लान लाए और उसके तहत जो है शायद ये इंसॉल्वेंसी प्रोसेस बच जाए, लेकिन उसके ऊपर अभी भी कोई कंफर्मेशन नहीं है। उसके बाद दूसरा update, Amazon to continue arbitration against Future Retail. अब हम बोलेंगे कि रिलायंस और अमेजॉन का जो, अ, बैटल चल रहा था फ्यूचर ग्रुप को लेके, तो वो तो अभी ख़त्म हो चुका है, क्योंकि रिलायंस ने तो बैकआउट कर दिया। रिलायंस ने बोल दिया कि हम वो 24,713 करोड़ का जो डील है वो नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पे अमेजॉन का कहना है कि ये जो केस है ये हम कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि हमारी जो डील थी 2019 के रूल्स के हिसाब से Future Retail ने उसको ब्रेक किया है, तो वो केस वो कंटिन्यू रखना चाहते हैं। तो ये केस कंटिन्यू रहेगा, इसके ऊपर क्या हियरिंग आती वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि जिस तरीके से अमेजॉन के ऊपर फाइन लगा है इंडिया में, डेफिनेटली ऐसी, अ, नोटिस अगर की जाती है यहाँ पे कोई गलती Future Retail की तरफ से, तो Future Retail को भी फाइन लग सकता है, क्योंकि जो अमेजॉन के साथ हो सकता है रूल्स ब्रेक डाउन करने के लिए, डेफिनेटली अगर वो फ्यूचर ग्रुप ने किया होगा तो उनको भी कुछ ना कुछ फाइन लग सकता है। तो इसका अपडेट आना भी बहुत ज़रूरी है, मतलब ये बर्डन रेस कर सकता है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि ऑलरेडी 27,000 का डेट है उनके ऊपर और उसके बाद कुछ फाइन्स भी लग सकते हैं।
ये पॉसिबिलिटीज़ है। उसके बाद और एक ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट, इसको आखिरी तक सुनिएगा आप। Future Group to focus on savings, rebuilding its firms after Reliance deal falls through. तो यहाँ पे आप देखिए क्या बोलना चाह रहा है फ्यूचर ग्रुप, बोल रहा है कि हम सेविंग के ऊपर जो है फोकस करने वाले हैं और उसके फर्म्स रिबिल्ड करने वाले हैं। तो कौन से कौन से फर्म्स ये रिबिल्ड करने वाले हैं यहाँ पे आप देखिए, Future Group flagship Future Retail which has nearly 18,000 crore debt is bound to face the corporate insolvency resolution process before NCLT. तो यहाँ पे क्या मतलब हो रहा है इसका, बाउंड टू फेस मतलब Future Retail का जो शेयर है उसकी इंसॉल्वेंसी प्रोसेस होना तय है। मतलब ये कंपनी ऑलरेडी यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया है कि दिवालिया हो चुकी है और यहाँ पे फिक्स यानी बहुत कंफर्मेशन के साथ बोला जा रहा है कि इनकी कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी जो है बैंक्रप्सी कोड के तहत हो सकती है। मतलब ये कंपनी के ऊपर ओपन मार्केट में बिडिंग लग सकती है बाकी शेयरों की तरह। अभी क्या होगा इससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटीज़ है फ्रेंड्स, और डेफिनेटली उसके वजह से जो है यहाँ पे बाइंग पोजीशंस बनाना जो है काफ़ी रिस्की हो चुका है फ्यूचर ग्रुप में। उसके बाद फिर ये यहाँ पे जो हेडिंग में बताने की बात कर रहे हैं कि हम बचाएँगे सेविंग करके रिबिल्ड करेंगे फर्म्स को, तो वो कौन सी फर्म्स है। तो यहाँ पे जो दूसरी एंटिटीज है फ्रेंड्स, debt ridden Future Group is now focusing on saving rebuilding firms such as Future Lifestyle Fashion, Future Supply Chain Solution, Future Consumer and Future Enterprise. तो यहाँ पे ये वाले जो उनके एंटिटीज है दूसरे, उनको बचाने की बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो सेविंग करके उनको बचाएँगे, लेकिन Future Retail के बारे में तो पिक्चर क्लियर हो गई है फ्रेंड्स कि ये अभी जो है इंसॉल्वेंसी प्रोसेस में ही जाएगा। अभी नया बायर इसको कौन बाय करेगा, वो बाय करके इसके साथ क्या करेगा, इसको लिस्टेड रहने देगा या इसको डिलिस्ट कर देगा मार्केट से, उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो है डिस्कशन रहेगा अभी आने वाले कुछ क्वार्टर्स में। नेक्स्ट क्वार्टर की बात कर रही है जब ये प्रोसीडिंग स्टार्ट होने वाली है, और तब तक के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो कि 14.31% जो है प्रमोटर ग्रुप की होल्डिंग है, बाकी सारा जो मैक्सिमम है 76.48 सारा रिटेल इन्वेस्टर्स जो है होल्ड करते। यहाँ पे फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने भी जो है सोल्ड आउट करना स्टार्ट कर दिया है, 2.85% से 2.60% हो चुका है। सेम डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की भी बात करेंगे तो 7.18% से 6.54% के ऊपर उन्होंने जो है नेक्स्ट क्वार्टर में जो है पोजीशन बने, मतलब उधर भी सेल हमें होता हुआ दिख रहा है। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स। यहाँ पे Future Retail का पिक्चर तो आप लोगों को क्लियर होगा, होगा ही, और बाकी की जो एंटिटीज़ है उनके साथ जो है सेविंग करके वो बोल रहे हैं कि हम प्लान बनाएँगे, लेकिन वो एग्जीक्यूट होगा नहीं होगा उसके ऊपर अभी भी अनसर्टेनिटीज़ है। तो फ्रेंड्स इन सारी न्यूज़ से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट्स आते रहेंगे मार्केट में, जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी होगा टाइम टू टाइम। उसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन दबाना ना भूलिएगा। Thank you for watching this video.